ये है एपी योगोज नेटवर और आप देख रहे हैं आखर पधरी खबरों की परताल तरह तक मांसुन सत्र के पहले दिन विधान सबा के बाहर सत्ता पक्च और विपक्च के देवर काफी करे दिखे बिपक्ची पिधायक बजट सत्र की कुंटा से ग्रसित देखे या लगतार बजट सत्र के 23 मार्च की गटना के जिक्र करते दिखे और कह दिया कि बिधायकों की पिटाई को लेकर सीम नितिश कुमार सदन से माफी मांगे वही बिपक्च के इस मांग का बिरोध भी दिखास सत्र पक्च के बिधायकों का इस मसले पर कहना था कि माफी सीम का नहीं बाल की बिपक्च के नेताओं का मांगनी चाहिए उनकी हरकतों की बजट से दुनिया में बिहार की गलत चाभी दिखी गई इसी पीचे राज़त के दो बिधायक सत्र दास और मुकेस रोशन बिधान सभा के बाहर हेलमेट पहने नजर आए इस तरह से बिधान सबा आने की वज़ा पूछे जाने पर राज़त बिधायत मुकेश रोशन दो टुक कहा कि सिल्फ डिफेंस के कारण हेलमिट पन कर आए हैं जब बिहार में बिधाय के ही सुरक्षित नहीं है तो आम अवाम की क्या सुरक्षा होगी है बज़ट सत्र में हमारे बिधायकों और साथियों के साथ इतना घ्रनित और निंदनिये बेवार हुआ जिसकी किसी ने कलपना तक नहीं किया था उक्त मामले पर मुक्य मंतरी चूप नहीं बैठ सकते हैं हम उनसे सदन में माफी मंगबा कर हैंगे इसके अलवा मुक्यस रोशर ने कहा कि मांसुद सत्र में सरकार की कुरोना काल में हुई लूट युवाओ के मिलने वाली रोजगार सिक्छुकों की पक्की नौकी के महसले पर घेरेंगे हर मामले पर मजबूरी इसलिए हम लोगों ने समय मांगा है अध्यक्ष मौदे से कि कल जो है दो प्रस्ताव हम रखेंगे वो दो प्रस्ताव रखने की मंदूरी हमको दे और उन्होंने मौकिक कहा है कि हम आपको प्रस्ताव रखने का मौका देंगे और सदर में तो कहीं दिया कि आज शोक था इसलिए आपको मौका नहीं मिल रहा है कल जो है आप बोलिएगा प्रस्ताव का मौका वो तो ओन डिकॉर्ड आ गया लेकिन हम लोग को प्रस्ताव अब ये दिन आगे कि विधान सभां में निता विरोधी धल को प्रस्ताव रखने का भी मौका नहीं पाद ये स्थिती बनीगी लेकिन हमको आसन पे पूरा भरोता है जो दाग लगा है तो उस दिन का वो धोने का मौका सब्सक्राइब अब अधिकारी लोग अधिकारी लोग तो लॉग तो लाको लोग चुंत के बेशते हैं और अधिकारी लोग जाट गूसे समार के विधान सभा में वो करेंगे ते तो निलम्मन के नाम पर तो आपने उजानी ने तो आई वोस्ट या जिया रहे हैं इस निया निया जानी है उप्सक्राइब सब लोग सभी वीडिया के बंदू सब लोग देखा हूंगे कि विपाक्ष के सभी दर क्या हमारे विधायकों ने बैट जाए ना बैट जाए ना विपाक्ष के सारे विधायकों ने आज जो है काला मास्क पहन करका और यह बताने की जरूत नहीं है कि यह काला मास्क जो है क्यों पहला गया सब लोग जानते हैं कि काले दिन जो 23 मार्च लोहिया जैनती के दिन पर जिस दिन भागत शिंग ने देश के लिए कुर्बानी दीती जिसको शाहदत दिवस की रूपनाया जाता है उस दिन लोकतंत्र के मंदिर में काला दिन हम लोगों ने देखने का काम है आज उसी को लेकर के अब जब सुन सत्र शुरू हुआ है विपक चाहता है कि सदन जो है शांती पूर्वक्त चले और इसमें सब की जिम्यवारी हो जाए सरकार की जिम्यवारी हो या हमारे संद्रक्षन अध्यक्ष मह हो देख सब लोगों की जिवदारी होती है कि सदन चले और हम लोग लगतार जनहित के मुद्दे को उठाते रहें और उठाते रहें कोई भी ऐसा मुद्दा ना हो जो छूटे लेकिन विधान सभा लोकतंत्र का मंदिर है लाखों लोग चुन करके अपना प्रतनिर्दी भी ही स्विश्ते हैं जब लोकतंत्र के मंदिर में थ Himself अगर विपक्ष के लोग दखैक अगर विडाय करे तो आप उसको पुलिश से पिटवाई गांओ बी लोकतंत्र के मंदिर में पर सी हम चेंज ही से भी चलता रहा है सदन चलाने में तभी जाके 93 परसेंट जो है सरकारी जवाब आया है जो हमेशा अध्यक्ष मोदे का करते हैं लेकिन जहां विधायकों का मान सम्मान में रहेगा विपक्ष का मान सम्मान नहीं रहेगा उसको अपनी बात रखने का मौका नहीं मिलेगा तो कहां का लोग तंत्र बचा जब गालियां दी जाएंगी विधायकों को बूट से कुछला जाएगा महिला विधायकों को घशीट करके ठेका जाएगा तो क्या मतलब रह जाएगा आप सब को कहना चाहते हैं सुप्रीम कोट ते क्या का 15 दिन नहीं का ना विहार में कानून का राज नहीं पुलीस का राज है जिस बात को हम लोग कहते हैं वो कालेक कानून के बाद तो समझ Дж MentalBeam तो जो बात को हम कहने हों तो सुप्रीम कोट भी कह रहे हैं पर हाइक कोट के तो यह तक तो कि जेया कि माइंडलेस गवर्मेंट माइंडलेस गवर्मेंट कि आप समझ जाए कि बिहार की क्या स्थिती बनीगे तो आज हम देख्ष मोदे से मिले और हमने बोला कि भाई आज हम खड़े हुए ते प्रस्ताव रखने कि और कोई भी सदस्यका अधिकार होता है कि विधान समा में कभ और देता विरुदी दल होने के नाते हम चाहते थे कि आज जो है प्रस्ताव रखने तुस पर चर्चा होती ने होता है लेकिन एक तरफा नहीं होना